राजधानी लखनऊ के लोहिया इंस्टीट्यूट में खाली बेडों पर मरीज भर्ती नहीं किए जाने पर लोहिया संस्थान के निदेशक डॉक्टर सोनिया नित्यानंद का एक बयान आया। उन्होंने कहा है कि जानकारी पूरी तरीके से सही नहीं है। देखिए रिपोर्ट।
लोहिया संस्थान के दो सौ बेड ताले में बंद, बेड के अभाव में भटक रहे हैं मरीज। हॉस्पिटल ब्लॉक के दो सौ बेड बीस दिनों से खाली। सुपर स्पेशलिटी विभाग बेड बढ़ाने की कर रहा है मांग। लोहिया संस्थान के हॉस्पिटल ब्लॉक का मामला। राजधानी लखनऊ के बड़े अस्पतालों में शुमार राम मनोहर लोहिया से खबर आई कि वहां दो सौ बेड ताले में बंद है, तो मरीजों में हाहाकार मच गया, मरीज परेशान हो गए। लेकिन इसी बीच लोहिया अस्पताल के डायरेक्टर ने बयान जारी करते हुए कहा कि ये मात्र अफवाह है, पूरी तरह से ये सच नहीं है।
मेडिसिन से, पीडियाट्रिक्स से, ऑर्थो से बेड्स निकाल के हमने गायनी और पीडियाट्रिक्स को दिए थे, तब तो और भी बुरी स्थिति थी कि बेड्स की वो हमने रीडिस्ट्रीब्यूट करे थे। यहाँ पे जो पेशेंट्स जो जनरली जिनको वापस जाना पड़ता है वो वो हैं जो इमरजेंसी में आते हैं। चूँकि इमरजेंसी में हमारे पास केवल छियालीस बेड हैं ट्राइज को इंक्लूड करके, और फुटफॉल होता है लगभग तीन सौ से चार सौ पेशेंट्स का, तो जो सबसे ज़्यादा पेशेंट्स वापस किए जाते हैं वो इमरजेंसी के होते हैं। और बाकी जो इंडोर पेशेंट्स जहाँ बेड्स अवेलेबल होते हैं, जैसे मेडिसिन है, सर्जरी है, ऑर्थोपेडिक्स है, सुपर स्पेशलिटी डिपार्टमेंट्स हैं।
ये वही अस्पताल है जहां पर सिर्फ लखनऊ ही नहीं बल्कि पूरे यूपी से मरीज इलाज कराने के लिए आते हैं। लोहिया संस्थान के निदेशक ने अपने बयान में रेफरल अस्पताल को कोविड अस्पताल बनाए जाने की बात कही है और बताया कि जो बेड खाली हुए हैं उनको संबंधित विभागों को वापस कर दिया गया है। लेकिन सच्चाई यही है कि हॉस्पिटल ब्लॉक के दो सौ बेड बीस दिनों से खाली पड़े हैं। मीडिया में खबर आने के बाद डॉक्टर सोनिया नित्यानंद मामले को छुपाने के लिए सच से पल्ला झाड़ रही है। बीते कुछ दिनों से डॉक्टर राम मनोहर लोहिया संस्थान सुर्खियों में बना हुआ है, क्योंकि यहां मिलने वाली मुफ्त दवा, इलाज और भर्ती की सुविधा जल्द ही अब बंद होने वाली है। अभी तक लोहिया हॉस्पिटल के ब्लॉक में मरीजों को एक रुपए में पर्चा मिल रहा था।
लेकिन उन बेड्स पर अभी भी मरीजों की भर्ती नहीं हो पा रही है। अस्पताल प्रशासन ने इस बात को स्वीकार किया है कि मरीजों की भर्ती नहीं हो पा रही है, लेकिन ये भी कहा है कि उनके पास मैन पावर सप्लाई कम है, उनके पास स्टाफ कम है, इसलिए इन बेड्स पर अभी फिलहाल भर्तियां रुकी पड़ी हैं। कैमरामैन अरशद के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Samachar, लखनऊ।